अमरनाथ में कैसे बन जाता है शिवलिंग, कोई नहीं जानता। दर्शन करते ही यात्रा की सारी थकान कैसे हो जाती है। दूर अमरनाथ धाम में बर्फ से हर साल शिवलिंग का निर्माण प्राकृतिक रूप से होता है। ये शिवलिंग कैसे बनती है, इसके बारे में कोई नहीं जानता। आइए आपको बताते हैं इस बारे में। अमरनाथ धाम जम्मू कश्मीर में हिमालय पहाड़ की गोद में मौजूद एक पवित्र गुफा है, जो हिंदुओं के लिए बहुत ही पवित्र स्थल माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि अमरनाथ में स्थित पवित्र गुफा में भगवान भोलेनाथ एक शिवलिंग के रूप में विराजमान है। बर्फ से शिवलिंग बनने के कारण ही इन्हें बाबा बर्फानी के नाम से भी जाना जाता है। इसी शिवलिंग के दर्शन के लिए हर साल हजारों लाखों की संख्या में भक्त पहुंचते हैं। अगर आप भी बाबा अमरनाथ के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाबा अमरनाथ की यात्रा जून से शुरू हो चुकी है और अगस्त को तक चलेगी। इस बीच बाबा बर्फानी के लाखों भक्त उनके दर्शन करेंगे। श्रद्धालुओं के बीच बाबा के दर्शन के लिए जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है। बता दें कि अमरनाथ गुफा कश्मीर की बर्फीली गुफाओं के बीच है और हिंदू धर्म के लोगों के लिए ये बेहद पवित्र स्थल माना जाता है। कहा जाता है कि ये गुफा करीब पांच हजार वर्ष पुरानी है। इस गुफा में हर साल बर्फ से प्राकृतिक रूप से शिवलिंग का निर्माण होता है, जिसे एक चमत्कार के तौर पर देखा जाता है और इस हिमलिंग को स्वयंभू माना जाता है। आइए जानते हैं कि कैसे होता है इस शिवलिंग का निर्माण। अमरनाथ गुफा में शिवलिंग के पास से पानी बहता है, लेकिन हैरानी की बात है कि अब तक इस बात का पता नहीं चल पाया है कि ये पानी कहां से आता है। वहीं अगर शिवलिंग की बात करें तो वैज्ञानिकों का मानना है कि अमरनाथ गुफा में ऊपर से एक दरार से पानी की बूंदें टपकती है और वही बूंदें जमने के बाद शिवलिंग का आकार लेती है। लेकिन टपकने वाली इन बूंदों के लिए पानी का स्रोत कहाँ है, इस बारे में कोई आज तक नहीं जान पाया है। इसके अलावा ये बात भी लोगों को काफी हैरान करती है कि आखिर वो बूंदें हर बार शिवलिंग का आकार ही कैसे ले लेती हैं, इसके बारे में कोई नहीं जानता। ये आज भी एक पहेली है। इतना ही नहीं, ये भी कहा जाता है कि बाबा बर्फानी का ये शिवलिंग चंद्रमा की रोशनी के आधार पर घटता और बढ़ता है। इसके अलावा इस शिवलिंग की बर्फ ठोस होती है, जबकि उसके आसपास की या फिर बाहर की बर्फ कच्ची होती है और मुलायम होती है।
ऐसा क्यों और कैसे होता है, इसका भी जवाब आज तक किसी को नहीं मिल पाया है। अमरनाथ की यात्रा काफी कठिन होती है। बाबा की गुफा तक पहुंचने के लिए लोगों को कई कठिन पड़ावों से होकर गुजरना पड़ता है, लेकिन कहा जाता है कि दुख के बाद सुख जरूर आता है। ऐसा ही अमरनाथ में भी होता है। इतनी मुश्किल यात्रा करने के बाद जब भक्त बाबा बर्फानी के दर्शन करते हैं तो उनकी सारी थकान पल भर में दूर हो जाती है। लोगों की आंखों में अपने आप आंसू आने लगते हैं। ऐसा लगता है कि मानो पूरा जीवन सफल हो गया हो। ये चमत्कार कैसे होता है, इसके बारे में आज तक कोई नहीं जान सका।